देखिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका ATM चार्ज कट रहा है और आपके पास ATM नहीं है या बार-बार कट रहा है, एक ही ATM है और साल में दो तीन बार चार्ज कट गया, तो उस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात ये कि आपका कितना चार्ज लग रहा है, क्या आपने वही ATM लिया है उसी का चार्ज है या कोई और ATM आपके नाम पर इशूड है और उसका चार्ज कट रहा है। तो डिटेल बात करेंगे, बने रहिएगा मेरे साथ लास्ट तक। मैं हूं प्रसून और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। देखिए क्या होता है कि आपने सपोज करिए एक ATM कार्ड इशू कराया और वो ATM कार्ड आपके घर पर नहीं पहुंचा, तो वो होता क्या है कि वो ब्रांच में चला जाता है। ब्रांच में जाने के बाद आप आपने मान लीजिए ब्रांच जाकर वो ATM रिसीव कर लिया तो ठीक है, अगर नहीं रिसीव किया, इनकेस आप कहीं बाहर हो, तो वो ATM भले ही ब्रांच में रहे लेकिन आपका चार्ज कटता रहता है। तो ये आपको मालूम नहीं पड़ता, आपको लगता है कि हमने तो ATM लिया ही नहीं, तो फिर ये चार्ज किस बात का है। तो उसको हटाने का या ये पता लगाने का बहुत ही एक सिंपल सा तरीका है। तरीका क्या है, देखिए अपना ऐप खोलिए, उसमें कार्ड सेक्शन में चले जाइए, ठीक है, यहाँ पे हाँ कार्ड सेक्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए manage my card, manage my card में आप जाएंगे तो आपको जितने भी आपके ATM कार्ड इशूड है वो सारे दिखाई देंगे। और अगर आपके पास वो ATM है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप तुरंत ब्रांच जाइए और उस ATM को लीजिए, या तो फिर ब्लॉक कराइए और या तो फिर तीन महीने के बाद ब्रांच उसको खुद ब खुद ब्लॉक कर देता है। हर बैंक में अलग-अलग सिस्टम है, लेकिन बैंक ऑफ बड़ौदा में तीन महीने के बाद उसको ब्लॉक कर दिया जाता है अगर आप रिसीव करने नहीं जाएंगे। अच्छा, कभी-कभी क्या होता है कि आपने एक ATM इशू किया और किसी कारणवश वो ATM आप ले नहीं पाए, आपको लगा कि ATM मेरा आया ही नहीं, आप दोबारा एक ATM फिर से इशू कर दोगे ऐप के थ्रू, और जैसे ही आप ऐप के थ्रू दूसरा ATM इशू करोगे आपके नाम पे दो ATM इशू हो जाएगा। तो उस केस में भी क्या होगा कि आपके चार्जेस जो है वो दो बार डिडक्ट हो जाएंगे और आपको लगेगा कि हमने तो एक ही ATM लिया है, फिर ये चार्ज दो बार कैसे डिडक्ट हो गया। तो उस स्थिति में भी आपको यही करना है कि एक बार अपना अपने ऐप में चेक कर लेना है कि आपके नाम पे कितने कार्ड इशूड है और कितने कार्ड आप चला रहे हैं। अगर एक से ज़्यादा कार्ड इशूड है तो तुरंत हॉट लिस्टिंग का एक ऑप्शन आता है। जी हाँ, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे हॉट लिस्टिंग का ऑप्शन आता है, वहाँ जाइए और अपने कार्ड को हॉट लिस्ट कर दीजिए, यानी कि परमानेंटली ब्लॉक करके उसको हटा दीजिए। फिर उसके बाद आपका चार्ज कभी डिडक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो बहुत ही छोटी सी चीज़ है, लेकिन इंसान जान नहीं पाता है और इस चक्कर में उसके चार्जेस दो तीन बार डिडक्ट हो जाते हैं और उसको नुकसान हो जाता है। I hope कि इस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगी और अब आपका चार्ज जब भी डिडक्ट हो ATM का, आप ज़रूर उसको चेक करिए कि क्या वाकई में वैलिड चार्ज डिडक्ट हुआ है या फिर ऐसा चार्ज डिडक्ट हो गया है जिस जिसके लिए आप ATM यूज ही नहीं कर रहे हो, ATM आपके पास प्रेजेंटली है ही नहीं और आपका चार्ज कट रहा है, ठीक है।
किस ATM का कितना चार्ज लगता है उसके लिए भी एक अलग से वीडियो मैं बनाऊंगा कि जो ATM आपके पास है, ऑब्वियसली लगभग हर किसी के पास ATM रहता है, तो जो ATM आपके पास है क्या आप उसी ATM का चार्ज दे रहे हो या फिर आपको वो ATM चाहिए या नहीं, क्या आपके लिए वो बेनिफिशियल है ATM. बहुत सारे ATM की लिमिट्स बहुत ज़्यादा होती है लेकिन हमें उतने की ज़रूरत नहीं होती है और हम उसको इशू कर लेते हैं, उसके चार्जेस 300, 350 प्लस तक चले जाते हैं। तो इसके लिए भी अलग से एक वीडियो बना दूंगा और उसको जल्द ही अपने चैनल पर अपलोड करूंगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much and have a nice day.